दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको BA 1st year के 1st semester में आपका जो सब्जेक्ट है संस्कृत, उसके अंदर एग्जाम में कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन के बारे में अच्छे से पता चल सके। तो ये बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और संस्कृत के अंदर एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं उन आने वाले क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पर आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, चरक संहिता पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। पहला प्रश्न कह रहा है जो चरक संहिता है, यहाँ पे आपको चरक संहिता पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, महाकवि कालिदास के काव्यों का परिचय दीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो महाकवि कालिदास है, यहाँ पे आपको महाकवि कालिदास के काव्यों का परिचय देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, किराता अर्जुनियम का वर्ण क्षेत्र लिखिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो किराता अर्जुनियम है, यहाँ पे आपको किराता अर्जुनियम का वर्ण क्षेत्र लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, दुर्योधन की शासन पद्धति बताइए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो दुर्योधन है, यहाँ पे आपको दुर्योधन की शासन पद्धति बताना है। अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, भारवी के भाषा सौष्ठव पर टिप्पणी लिखिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो भारवी है, यहाँ पे आपको भारवी के भाषा सौष्ठव पर टिप्पणी लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, कुमार संभव की कथावस्तु के स्रोत की संक्षिप्त विवेचना कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो कुमार संभव है, यहाँ पे आपको कुमार संभव की कथावस्तु के स्रोत की संक्षिप्त विवेचना करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, नीति शतक किस काव्य विधा में आता है। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो नीति शतक है, यहाँ पे आपको बताना है कि नीति शतक किस काव्य विधा में आता है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पार्वती के सौंदर्य का निरूपण कीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो पार्वती है, यहाँ पे आपको पार्वती के सौंदर्य का निरूपण करना है, यानी कि पार्वती के सौंदर्य के बारे में आपको बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, राजनीति के अनेक रूपता का नीति शतकम के आधार पर वर्णन कीजिए। नौवां क्वेश्चन कह रहा है जो राजनीति है, यहाँ पे आपको राजनीति के अनेक रूपता का नीति शतकम के आधार पर वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, कुमार संभव महाकाव्य में वर्णित प्रकृति चित्रण का वर्णन कीजिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो कुमार संभव महाकाव्य है, यहाँ पे आपको कुमार संभव महाकाव्य में वर्णित प्रकृति चित्रण के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, नीति शतक के अनुसार दुर्जनों की निंदा पे प्रकाश डालिए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो नीति शतक है, यहाँ पे आपको नीति शतक के अनुसार दुर्जनों की निंदा पे प्रकाश डालना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, दुर्योधन की शासन पद्धति बताइए, उसका चरित्र चित्रण कीजिए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो दुर्योधन है, यहाँ पे आपको दुर्योधन की शासन पद्धति बताना है, उसके बाद आगे आपको दुर्योधन का चरित्र चित्रण करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, वनेचर की युक्तियों पर प्रकाश डालिए। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है जो वनेचर है, यहाँ पे आपको वनेचर की युक्तियों पे प्रकाश डालना है। अब पहले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौदह क्वेश्चन दिया हुआ है, रामायण का महत्व लिखिए। चौदह क्वेश्चन कह रहा है जो रामायण है, यहाँ पे आपको रामायण का महत्व लिखना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पंद्रह क्वेश्चन दिया हुआ है, कालिदास की शैली की तीन विशेषताएं लिखिए। पंद्रह क्वेश्चन कह रहा है जो कालिदास है, यहाँ पे आपको कालिदास की शैली की तीन विशेषता लिखना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सोलह क्वेश्चन दिया हुआ है, वैदिक दर्शन पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए। सोलह क्वेश्चन कह रहा है जो वैदिक दर्शन है, यहाँ पे आपको वैदिक दर्शन पर संक्षिप्त प्रकाश डालना है। तो टोटल आपके सोलह क्वेश्चन हो गए जो आपसे लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, गणित शास्त्र के उद्भव विकास का संक्षेप वर्णन कीजिए। पहला प्रश्न कह रहा है जो गणित शास्त्र है, यहाँ पे आपको गणित शास्त्र के उद्भव के बारे में बताना है और उसके विकास का संक्षेप में वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, आयुर्वेद से आप क्या समझते हैं, आयुर्वेद के उद्भव एवं विकास पर प्रकाश डालिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि आयुर्वेद से आप क्या समझते हैं, यहाँ पे आपको सबसे पहले आयुर्वेद के बारे में बताना है, उसके बाद आगे आपको आयुर्वेद के उद्भव के बारे में बताना है और आयुर्वेद के विकास पर प्रकाश डालना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, कालिदास का जीवन परिचय देते हुए उनकी कृतियों का उल्लेख कीजिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो कालिदास है, यहाँ पे आपको कालिदास का जीवन परिचय देना है और कालिदास का जीवन परिचय देते हुए उनकी कृतियों का उल्लेख करना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, माघ के जीवन और कृतित्व पर प्रकाश डालिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो माघ है, यहाँ पे आपको माघ के जीवन के बारे में बताना है और माघ के कृतित्व पर प्रकाश डालना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, श्रीहर्ष के जीवन एवं कृतियों का परिचय दीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो श्रीहर्ष है, यहाँ पे आपको श्रीहर्ष के जीवन के बारे में बताना है और श्रीहर्ष की कृतियों का परिचय देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, द्रौपदी की चरित्रगत विशेषताओं का वर्णन कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो द्रौपदी की चरित्रगत विशेषता है, यहाँ पे आपको द्रौपदी की चरित्रगत विशेषताओं के बारे में बताना है। अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारवी की पद्य शैली की विशेषता लिखिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो भारवी है, यहाँ पे आपको भारवी की पद्य शैली की विशेषता बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, महाकवि कालिदास की काव्य कला का परिचय दीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो महाकवि कालिदास की काव्य कला है, यहाँ पे आपको कालिदास की काव्य कला का परिचय देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौ क्वेश्चन दिया हुआ है, कुमार संभव के प्रथम सर्ग का संक्षिप्त सार लिखिए। नौ क्वेश्चन कह रहा है जो कुमार संभव है, यहाँ पे आपको कुमार संभव के प्रथम सर्ग का संक्षिप्त सार लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भर्तृहरि के जीवन वृत्त स्थिति काल पर प्रकाश डालिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो भर्तृहरि है, यहाँ पे आपको भर्तृहरि के जीवन वृत्त के बारे में बताना है और उनके स्थिति काल पे प्रकाश डालना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, नीति शतक के अनुसार परोपकार प्रशंसा का सुधारण विवेचन कीजिए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो नीति शतक है, यहाँ पे आपको नीति शतक के अनुसार परोपकार प्रशंसा का सोदाहरण विवेचन करना है। अब पहले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, नीति शतक के आधार पर सत्संगति के महत्व को समझाइए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो नीति शतक है, यहाँ पे आपको नीति शतक के आधार पर सत्संगति के महत्व को समझाना है। तो टोटल आपके बारह क्वेश्चन हो गए जो आपसे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न दोनों तरह के प्रश्नों के बारे में बता दिया। सो आप इन दोनों तरह के प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सीरीज से मिलाकर के याद कर लीजिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं पे स्किप करता हूँ, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।